Welcome back, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है apnavfx. मैं हूं राजू रस्तोगी, आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं dadi ma ki kahani। एक ऐसी कहानी लेकर आए हैं जो आज बहुत ही इंटरेस्टिंग यह कहानी है। आप लोग इस video को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। एक यह कहानी dadi ma ki kahani है। एक बार की बात है, dadi ma इस बात को जानती थी कि जब तक वह कहानी नहीं सुनेंगे तब तक बच्चे यहाँ से नहीं जाएंगे। दादी का भी मन कहानी सुनाने का बहुत करता था, इसीलिए वह शाम को सभी बच्चों को वहाँ पर बुलाती है और कहती है कि जो भी कहानी सुनना चाहता है वह शाम को मेरे पास आकर सुन सकता है। सभी बच्चे आ जाते हैं और कहते हैं कि दादी अब हमें कहानी सुनाइए। वह कहानी जो आप कह रही है कि बहुत ही नई कहानी है जो हमने कभी नहीं सुनी है, वही कहानी सुनना चाहते हैं, ऐसा बच्चे बोलते हैं। दादी ने कहा कि तुम्हें पुरानी कहानी पसंद नहीं है। सभी बच्चे ने कहा कि हमें सभी पुरानी कहानियाँ भी बहुत पसंद है। दोस्तों आप सभी को भी यह कहानी बहुत पसंद आएगा, आई मैं उम्मीद करता हूँ। लेकिन जब नई कहानी कहानियाँ हमें सुनाती है तो हमें बहुत अच्छा लगता है। दादी कहती है कि ठीक है, मैं तुम्हें कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक छोटा सा गांव था, उस गांव में सभी लोग मिलजुल कर रहते थे। कोई भी किसी से झगड़ा नहीं करता था। सभी लोगों को एक साथ रहना बहुत ही अच्छा लगता था। एक छोटे से गांव में सभी लोग एक साथ रहते थे, इसीलिए सभी लोग एक दूसरे को पहचानते थे। तभी एक गांव वाला भागता हुआ आया और कहने लगा कि हमारे गांव में कुछ भेड़िए आ रहे हैं, मैं उनसे बचकर बहुत ही मुश्किल से यहाँ तक आया हूँ। तुम सभी अपने बच्चे को घर में छिपा लो, कोई भी बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं होना पाए। अगर ऐसा हुआ तो भेड़िया उस पर हमला कर देगा। सभी लोग भेड़िए की बात सुनकर बहुत ज़्यादा डर गए थे। उन्हें लग रहा था कि भेड़िया सच में पता नहीं कितनी संख्या में यहाँ पर आ रहे होंगे। उसे आदमी ने बताया कि भेड़िया बहुत सारे हैं, अगर उन्होंने एक बार हमला करना शुरू कर दिया तो बचना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों आगे क्या बताती है dadi ma, चलिए सुनते हैं। यह बात सुनकर तो सभी लोग बहुत ज़्यादा घबरा गए थे और उसके बाद सभी लोग अपने अपने घरों में जाकर उन्होंने अपना दरवाजे को बंद कर लिए। रात हो चुकी थी, सभी लोग घर के अंदर आ और भेड़िया बाहर घूम रहे थे। वह शिकार की तलाश में थे। अगर उन्हें कोई मिल जाता तो उस पर अपना हमला कर सकता और अपना भोजन बना सकता था। सभी बच्चे ने दादी से सवाल किया कि वह भेड़िया घर के अंदर भी चले गए तो दादी ने कहा ऐसा नहीं है, वह दरवाज़ा तोड़ नहीं सकते, इसीलिए बाहर ही घूम रहे थे। बच्चों ने पूछा तो फिर भी कोई भी आदमी बाहर नहीं निकल रहा होगा क्योंकि भेड़िया बाहर घूम रहे थे।
दादी ने कहा, तुम ठीक कह रहे हो, भेड़िया बाहर घूम रहे थे। उसके बाद सभी बच्चे फिर से कहानी सुनने लगते हैं। दादी कहती है, उसमें सभी लोग यही बात कर रहे थे कि भेड़िया हमारे गांव में पहुंच गए हैं और वह रात भर यहाँ घूमते रहेंगे और दिन भर भी वह वहीं पर रहेंगे। अब क्या होगा? उसी गांव में एक रामू नाम का आदमी रहता था। उसके पास एक छोटा सा शेर था। वह शेर को बहुत पसंद करता था, इसीलिए अपने साथ रखा था। बट वह उस जगह पर अभी आया नहीं था। वह अपने शेर को लेकर कहीं गया हुआ था। सभी लोग यह बात सोच रहे थे कि रामू यहाँ नहीं, अगर रामू यहाँ होता तो सभी को भगा सकता था, उस भेड़िए को भगा सकता था, बिकॉज उसके पास शेर है और शेर से डर कर भी सभी भेड़िया भाग जाते। उसके बाद रामू कहीं गया था, रामू आ जाता है, तभी सारे लोग खुश हो जाते हैं। रामू के साथ शेर आया था, वह शेर के साथ लेकर आया। जैसे ही शेर दहाड़ना शुरू किया, सारे भेड़िए भाग गए और सभी लोग बाहर निकल गए। रामू से कहते हैं कि अगर तुम समय पर नहीं आते तो हम यहीं पे पूरा दिन बंद रहते कमरे में, तुम्हारे आने से भेड़िए सारे भाग गए बिकॉज तुम्हारे पास शेर था। रामू ने कहा कि मुझे पता नहीं था कि भेड़िए कहाँ से आ गए, मैं तो शेर को लेकर आ रहा था। शेर ने दहाड़ना शुरू किया कि और भेड़िए वहाँ से भाग गए। भेड़िए आप समझ गए थे कि यहाँ पर शेर है, अब वह यहाँ पर नहीं आएंगे, जबकि उनका मानना था कि वह अपना शिकार कर सकते थे, बट अब ऐसा नहीं था। शेर की वजह से सब भाग गए थे। गांव वाले बहुत खुश थे। पहले वह रामू शेर से डरते थे, बट अब उसके शेर ने सभी को भगा दिया था। अब शेर ही उनका रखवाला बन गया था। यह कहानी बच्चों को पसंद आई थी। वह सभी बच्चे खुश हो गए थे। वह हर रोज ऐसी ही कहानी सुनना चाहते थे। दादी उन्हें हमेशा कहानी सुनाती थी। यह कहानी पसंद आई है, आगे भी इस video को शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए यह video आपको कैसा लगा, ताकि अगली बार से ऐसे ही video कुछ हम ला सकें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद।